उसके question answer, मतलब text के नीचे जो question answer है, वो आज यहाँ पे देखने वाले है पहला question है, लेखक आने बिबड़ाची ताजी पावला पाहिलान अंतर चा कृती चा गटना क्रम लिहा गटना क्रम मतलब आपको एक order लिखना है, जहाँ पे हमारी जो लेखक है, उसने बिबड़ा याने कि जो लेपड है उसको जब देखा था तो उसकी जो footprints देखे थे, ताजी पावला मतलब जो fresh footprints जब हमारे लेखक ने लेपड के देखे थे तो उसके बाद जो भी घटना घटी, उसका आपको sequence में answer लिखना है, दो sequence आपको दिया गया है और तीन fill in the blanks है, ऐसा आपका question है ये मैं यहाँ पे directly दे रही हूँ, जंगलाचा कोपरयाथ हलचाल जाली, मतलब जंगल के corner में कुछ हलचल महसूस हुई लेखकाने सगलानना हाताने थामबाईची खूण केली, लेखकने सबको हात से इशारा किया की रुग जाईए लेखकाने दूरबेन डोलानना लावल्यावर ती हलचाल स्पष्ट जानवली, मतलब लेखकने आखो पे जब दूरबेन लगाई तो उसको वो जो हलचल हुई ती वो स्पष्ट, मतलब क्लियर दिखाई दी ती तेंदू चा जाड़ा खाली बांबू मधे बिबडा बसला होता, वहाँ पे तेंदू नाम का एक पेड था उसी के नीचे बांबू में, बांबू का जो पेड है उसमें एक बिबडा यानिके एक लेपड एक चीता बैठा हुआ था त्याचा रंग आसपास चा परिसराशी मिसरवन गेला होता, शेपट हल्या मोले तो लेखकास दिसला मतलब उस बिबडा जो है, उसका रंग इतना आजू बाजू ची परिसर, मनज़ेश का आजू बाजू का जो एरिया था, जो पेड पौधे थे उसका रंग इतना सिमिलर हो गया था या पिर गुल मिल गया था की मिसरवन गुल मिल जाना, तो इतना गुल मिल गया था की अगर उसकी पूछ हिलती नहीं तो लेखक को वो दिखता नहीं, मतलब पूछ हिलने के वज़स लेखक को वो दिखाई दिया तेची पाठ लेखक आणी साथीदारान कड़े होती तेया मोड़े बिबड़ा ने त्यानना पाहिले नहीं जो बिबड़ा था उसका जो पीठ है बैक साइड वो लेखक और लेखक के जो मित्र है साथीदार उनके साइड थी इसके लिए उस बिबड़े ने लेखक को नहीं देखा है ये पूरी घटना है या आपका आंसर नहीं है या आपको सिप सिक्वेंस में लिखना है आगे जाते हैं ये आपका बड़ा क्वेश्चन है तो जो प्रसंग होता, जो आपन जंगल डाइरी या धड़ा मदे पाहिला, तो तुम्हाला शब्दा मदे लिहाइद सा आहें। जब वागी, मतलब जो टाइगरेस है, वो उसके बच्चों से मिलती है, तो वो वाला जो मेमरी है, वो वाली जो गटना है, वो आपको शब्दों में लिखनी है। फर्स्ट, आई तिच्चा मुलावर भरपूर प्रेम करते। देखिए, आंसर मैंने छोटा और सिंपल रखा है, पर आपका जो आंसर है, मतलब क्वेस्चन के अनुरूप ही मैं आंसर लिखती हूँ, ऐसा नहीं कि लिखने के लिए लिख रही हूँ, तो कोई भी इसी सेंट जो आपके क्वेस्चन के रिलेटेड है, वही मैं आंसर में लिखती हूँ, यहाँ पर सबसे पहला इंपॉर्टन चीज बोली है कि मा, मतलब जो टाइगरस है और उसके बच्चे का जो रिलेशन्शिप है, वो मा और बच्चे का रिलेशन है, तो उसके बारे में थोड़ा ह में बताना चाहिए, आंसर लिखते वागते, इसके लिए मैंने लिखा है, आई तीचा मुलावर खुब प्रेम करते, मुलाचे ही आई वर खुब प्रेम असते, और बच्चे भी मा से बहुत प्यार करते है, त्या दोगान मधिल नात अतूट असत, अतूट मतलब जो कभी नहीं सकता, हम लोग हमारे दोस्त के साथ, भाई के साथ, बहन के साथ, जगड़ा करते हैं, दूर रहते हैं, पर बच्चे का और माता का जो रिलेशन होता है, वो अतूट होता है, वो कितना भी जगड़ा हो, कुछ भी हो, वो टूटता नहीं है, त्यागे, सो ये तीन जंगल डारी या धड़ात अशाज एका वागीनीचे आणि तीछा पिल्लान से प्रेमर नाते सांगितले आहे। जंगल डारी या धड़ात अशाज पिल्लान से प्रेमर नाते सांगितले आहे। जंगल डारी या धड़ात अशाज पिल्लान से प्रेमर नाते सांगितले आहे। आणि रात्रबर ती खूब शिकारी साथी फिरते मेहनाद गेते आणि अच्छा मुले ती कुप ठकलेली यासते रात्रबर आणि ती सकाली जवाईते ते कुप ठकलेली यासते। सकाई पिल्लान जवड येतास ती ताना हाक मारते। जसकी प्रतेक अपले घरजरी अपले आईवडेल अलत्री अपले हाक मारता तसा प्रतेक प्राणां चब आपती सुधा तेच होता। आणि माणों ती वाघिण सुधा पिल्लान जवड आलावर पिल्लाना हाक मारते तीचा आवाजा मदे। ठीक है। सो ये थोड़ा हिंदी में बताती हूँ या धड़ातिल वाघिण मतलब इस धड़े में इस चैप्टर में जो टाइग्रेस है वो क्या करती है। खुद के बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए अकेली ही शिकार पे चली जाती है रात को। पूरा रात वो शिकार ढूंटी रहती है इसके लिए वो ठक जाती है और सुबे जैसे ही वो पिल्ला मतलब बच्चों के पास आती है तो उनको आवाज देती है पुकारती आईचे आवाज अईकून पिल्ला खुँख खुश होताँ ठीके आपले आला ही तसस होताँ आता तुम्ही मोठे जालात मोड़न ती जानिव कदाचित थोड़ीशी शीन जाली असेल वाटत नसेलाता तेवड़ा पन लाहान पड़ी सगर्यांस असा होताँ आण ही पिल्ला कराला सुर्वात करता या पन चैप्टर मदे पाहिले आपली आई खुब ठकली आहे याची ताना जानिव देखिल होतने शोटी ती लाहान पिल्ल असता त्याना योडी समझ नसते ताना आई मंज सुख याचा अली कड़े पली कड़े काही दिसत ने तैच्छा मोड़े ज इतना अँजैता आका कहला सुन कर वहां सुनकर वह जो बच्चे थे टाइग्रेस के वह बहुता कूष हो जाते हैं जैसे मान आते हैं वह उस पर छड़ते हैं मसी करते उसके साथ उनको फानक नहीं होते है कि माई ठकी हुई है ऐसा कुछ उल्प अन कुन को मैसूस नहीं पुरुन रात्र शिकार करते और ताचा मुले ती सुधा तैंचा वर मस्ती केलना मुले जास्चा वल कही रागवार नहीं तीला देखिल मुलांचा सहवासा ताच आनन्द मिलतो अश्या प्रकरी वागईण आणी तीछा पिलांची भेट हा प्रसंग माला खूब आवड़तो आवाज का पर उसका भी उसके बच्चे पर बहुत ही प्यार होता है इसके लिए उनको रात को छोड़के शिकार के लिए जाती है तो वो पे मेंचन की है आता पुर्चा प्रष्ण बगई आपन लेखकाला वागेणी तील आई लेखकाला वागेणी तील आई ची जलक जानवली है विधान पाठाचा आधारे सफ़्ष्ट करा आता इथे पन का होते मैं ते वर्च जो उत्तर आहें तेच उत्तर आपलेला सुधा लिहाईज जसा मी तुम्हाल सांगते वन बाई टू ओफर असते मोस्ट ओफ करून जर तुम्ही वेगवेगे ट्रिक्स यूज कराल स्ट्राटरजी यूज कराल अभ्यास करतां ता अभ्यास हाँ खुब सोपा होते सेम गोश्ट ही रिपिट होतासता फक्त जर शब्दर अचना बदल लिली असते बाकी काही नसता ता मोणे मी प्रयतन असस करते की सेम सेम वाक्या अशी कैची बनावते जेने करून ती एका दोन उत्तरान ना वापरता ये तील आणी ती चालना सरकी असता त्या मोणे तुमी पण ही गोश्ट इन फ्यूचर लक्षा ठेवा येचा अर्था जांग ते प्रश्णाचा काया है लेखा काला वागीनी तील आई है ता प्रश्ण परत तसस विच्छार लेले वरती आई चानी मूलाचा बॉंडिंग विच्छार ले तो उसमें मा की जलक लेखा को कैसे दिखती है वो यहाँ पर आपको बताना है तो उपर वाला जो आंसर है वही most of थोड़ा सा नीचे रिपीट हो जाएगा पिल्ल सुरक्षित रहावी मणों वागिन तीचा पिल्ला ना दाट जुडपात लपाऊं ठेवते वर्चस लाइन आपन बगतों किने परण तेच आहे फक्त इते मी दाट जुडपात आड करूं ठेवले किती कुठेल अपवते तर दाट जुडप जुडप मनजस काई बुष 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 ओके रात्रबर ती शिकारी साथी जंगलात फिरत अस्ते हा सुद्धा बरती अपन मुद्धा बगितले सेम तसस लिहाईच रात्रबर शिकारी मुणे शिकारी साथी फिरले मुणे ती सकाई खुप ठकलेली अस्ते ये सुद्धा अपन बरती वाच लेला आहे सकल ये पिल्लांजवड येता सितना हाक मारते मझे ज़ा तुम ही बगाल तो वर्चाँच पूरण पॉइंट आपण हे इथे लिलेले आहे बरबर मझे तुमचा काम सोप जाला वर्चा प्रश्ण ज़ा तुम ही केला तक खाल चे प्रश्ण तुमसे होता है हिंदी वालों को बताती हूँ बच्चे सुरक्षित रहने के लिए जो शेरनी है उस बच्चे को जाडियों में चुपा देती है रात भर वो शिकार के लिए गूमती रहती है और रात भर शिकार के लिए गूमते रहने के वज़े से गूमने के वज़े से वो सुबे बहुत ठक जाती है और जैसे वो सुबे अपने बच्चों के पास आती है तो उनको आवाज देती है, पुकारती है आईजा आवाज आईकून पिल्ला खुब खुश होता है शब्दा ँदोन वाक्य में वाड़ा हो लेता चामते तो तूम ही पनाशी वाड़ भाइचे वाक्या तो जब बच्चे माँ का आवास सुने वाच्चे बद खुश हो जाते है माके पास आते है … माके बौड़ी पर जम करते है खेलते हैं, इनफाक्त वो ऐनिमल्स है, तो ऐनिमल्स जैसे ही बिहेव करेंगे, मस्ती करेंगे, और दंगा मस्ती करते, बहुत धूम मचाते हैं वो वहाँ पे वागी निला मातर ता गोंधा चा त्रास होतास तो वो भी आपको मेंचन करना है कि शेरनी को वो चीज जादा अच्छी नहीं लग रही होती है वो मस्ती करते है वो सब पर जो शेरनी है उसका अपने बच्छो पे बहुत प्यार होता है इसके लिए वो ज्यादा टाइम गुस्ता नहीं करती तो यह सभी इतना तो आंसर हमारा जो उपर वाला है वही हमने यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया है क्योंकि यह भी यहाँ पे इंपोर्टन्ट है ही ठीक है तिला देखेल मुलांसा सहवासादस आनंदर मनितों सेम लाइना है पिल्लांसे आता इत्थून बगा इत्थून आपला नविन एडिशन सालू होता है उसको भी बच्छों के साथ बहुत ही आनंद मिलता है यहाँ तक हमारा जो उपर वाला क्वेस्टन का आंसर है वही हमने सेम एज इस लिखा है यहाँ से हमारा तोड़ा अलग चालू होता है देखते हैं पिल्लांसे पोट भरावे मणुन तिने रात्र भर फिरून शिकार के लिए मतलब बच्छों का पेट भरने के लिए वो रात भर घूम के उसने क्या किया था शिकार किया था मुलानना खाउं मतलब जो सुबह आपने अगर चैप्टर सुना होगा पढ़ा होगा तो आपको पता है कि वो सुबह बच्छों को उकारती है क्योंकि उसने बहुत बड़ी शिकार की होती है तो वो जो शिकार है वो बच्छों के पास वो नहीं ला सकती थी इसके लिए वो क्या करती है बच सब बच्चे उसके पिछे पिछे आ रहे है की नहीं वो भी वो पिछे मुड के देख रही ती अगर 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 आणि हे सुमाला खाली लास्ट मुद्यात लिहाईचा है कि या सर्व प्रसंगावरून वागीनीला तीचा पिल्लान चा सुरक्ष देचे किती कार्जिया है है समस्ता मतलब अपनी बच्चों के प्रती सुरक्ष वो कितना इंपोर्टन्ट है उसके लिए वो इस सबी बातों स पता चलता है वागीन असुन देखेल पिल्लान साथी तीचा मनात अस्टनारे प्रेम या प्रसंगावरून दिसता मनजे बाकी जे तुम्ही प्राणी बगलत चा मदे यह उड़ी प्रेम अल भावना कदाचित नसते पड़ वागीन हे जे हाज प्राणिया है तो अपने अपने बच्चों के लिए इतना प्यार उसके मन में है ये इस प्रसंग से हमें दीखता है कि वो पलट के देखती है बच्चे आ रहे हैं कि नहीं ऐसे आता खाली अपलेला एवड़ा अपन वागीने बदल सांगीत लाणी खाली अपलेला परत जे मेन प्रश्णा है कि मुल अशाप्रकारे लिखकाला वागीनी तिल आईच जलक जाना वली मतलब यहां पे इतना सब देखने के बाद उस लिखक को अंदर से खलिक हुआ अंदर से महसूस हुआ कि एक माता एक जो हूमन है ठीक है एक मनुष्य माता जो अपने बच्चों को इतना प्यार करती है उसका खयाल रगती है उसी तरह यह अनिमल होके भी वही चीज कर रही है और इसी वजह से लेखक को उस श्वेरनी में मा की जलक दिखाई देती है ओके करड़े तुम्हाला मनुचे आपला उत्तर कुठे चालू जालेला आहे ततला अर्द उत्तर तुम्हाला पहला प्रश्ना मतल तरह नहीं में एक टीप देते कि जवा के वहा तुम्हाला वीडियो आइगता कि वहा उत्तर पाठ करता तेवा ट्राई करा ते विजुवाला आइज करा अचाल बडोला समूर आना जैसा कि जवा आपन औडियो बुक्स वेगर आइक तो तुम्हां आइकत असल कि नाही माय आहे तापन डोलाया समूर तया बगायला लागतो तर तया जास्त लक्षात रहता तया चामोल उत्तर आइकताना सुध्धा असा इमाजिन करा कि हाँ वागिन आलेली आहे तिने पिल्लाना आवास दिलेला आहे वह पिल्ला ती चकड़े धावता है वहे जेवा तुम्ही डोला तो ती आठ्वन तुम्हा माइन्द मोले सेटब जाली पाइजे जैसे कि अपन पूर्ण पिच्चर बगतो तो तो फूरण पिच्चर सचुत्ध अपन सांगताना कसा आप लेल जरु लक्षण देत अ बगईत ला आपन नीट बगईत ला तर त आपन पूर्ण स्टोरी अच्छा मुले ती जास्त मनात रहते, मनुन अच उत्तरा एक तना ट्राय करा कि इमाजिन करहे असस जाला है, मा वाघेन आली है, मा यहा गोश्टी कशे तुम्हाला फिल्म टाइप लक्षात रहते, ओके, दुसरा प्रश्णा है अपला, डायरी लीने हा छंद प्रत्यकाने जोपासावा या विशाई तुम्हे मत लिहा, डायरी मन जसका है, रोजनीशी अपन बोलतो, त्याला दैनन दीनी सुधा मराठी मदे बोलता, तर डायरी लीना हे एक होबी मनुन सगया नी केला पाई छे, तर तेचा मत लिहाई चे तुम्हाला, तुम्ही तुम्हे मत मांड लिखना है आपका, उपिनियन लिखना है खुद का, सो स्टार्ट करते हैं, डायरी मन जसे आपले आठवणींचा खजीना, अता है मी स्वताली लेला है, तच्छा मोडे थोड़ा सा हटके, सो डायरी मन जसे माजे सा ठीक आया है, तर मी इंडिविजुली माजम अता है, कि डायरी मन जसे, आपले आठवणींचा खजीना असतो, आठवणींचा मन जसे, जसकी हिंदी मदे सांगा से जाला तर, डायरी मतलब, हमारी जो भी यादे है, उसका एक पिटारा होता है, यादों का पिटारा होता है, प्रत्तिक दिवशी आपले आयुशत घडणार्या महत वाचा घोष्टी, आपन डायरी त लेतो, हाँ, डायरी में हम लोग क्या लिखते है, डेली लाइफ में जो इंपर्टन चीजे होती है, वो हम लोग वहाँ पे उस डायरी में में मेंचन करके रखते है, लिखते है, सग्रस का इलियत नहीं बसता है, पन मी उठलो, मी दाद गासले में अंगोल के लिए, अस नहीं लिए त आपन डायरी में, डायरी में में का लितो, कि संपुर्ण दिवसा में तुम्हाला कुठलातरी महत वाचा गोष्टी, काईतरी महत वाची जाने उजे जाले, ते आपन नोट डाउन करतो आने लिहून ठेउतो, बरबर, जा प तोड़ासा रिलेट केले, मंजे ही डायरी लिण आणी फोटो, एशा मदे माला थोड़ासा सिमिलारेटी जाना उली, अने मनुद में ते हां मुद्दा माण लाइक ते, कि जा प्रहमाणे आपन एखादा ठिकानी जातो, कि वा बड़्डे पाटी, कि वा कोणाला भेटा आ आणी खुब दिवसान अंतर, खुब वर्षान अंतर जो आपन तो फोटो पहातो देवा, आपले आला, अच्छानक पणे त्या दिवसात गेला सरक वाटतो, ती भावना जाना होते आपले आला, तसस डायरी लिता ना सुधा माला ही गोश्ट जाना होते, कि डायरी लिता आपन आपले जा भावना आहे ते शब्दान चा रूपा ने तिथे कईद करून ठेउतो, करेंट शब्दा मदे आपन आपले भावना लितो, तरहां एक मुद्दा वाला सवाटला, तुमी लिता है, तो हिंदी में थोड़ा सा बताती हूं, कि हमारे डेली लाइफ में जो चीजे होती है, उसको हम लोग डाइरी में लिखते हैं, और जैसे ही एक फोटो की मतलब जब कामेरा से हम लोग जब फोटो क्लिक करते हैं, तो उस फोटो में वो जो मुमेंट होता है, वो कैप्चर होता है, तो वैसे ही जब हम लोग डाइरी लिखते हैं, तो हमारी जो फि उत्तर मणों सांगु इच्छित नहीं है मी तर एक्चुल मधे पन रियल लाइफ मधे पन हे खुप इंपोटेंट आहे डाइरी लीना करन डाइरी लीना मुझे आपलेला एक नविन दुरुष्टिकोन में तो कि आपलेला काय करायेच आहे करन आपन विचार करता हो असा नॉर्मली बोलतो तेवा आपन एवड़ा विचार करतने पन जेवा एक आधी गोश्ट आपलेला लिहायला सांगितली जाते तेवा आपन विचार करतो प्रौपर ली ताछावर मणुनस आपलेला बग हाँ उत्तर बोलता ना और उत्तर लीता हाँ फरक जाना उतो जवा मी तुम्हाला ओरल विचारते ना तुम्ही पटकन जे असता ते बोलून टाकता पन जवा तीस गोश्ट मी लिहाला सांगते तुम्ही विचार करता थोड़ा वे कि वाक्य वरोबर है की नाहीं चमते की नाहीं आणि तैच्छा तुम्ही जासता चेंग्जेस करता जवा तुम्ही लिहता त्या मुले डायरी लिहला मुले जिवना कड़े बगणाचे एक नविन द्रुष्टिकों आपलेला मिलेतो जब भी आप डायरी लिखते हो तब दुनिया को देखने का एक आपका अलक नजरिया आपको मिल जाता है आपले विचार और अपले भावना अपले अधिक सांगले पधतीने समझाला लागता है मतलब आपके विचार आपकी भावनाएं आपको और ज्यादा अच्छे तरीके से समझ में आती है क्योंकि आप लिखना चालू करते हो ठीक है जब तुम्ही लीता ना ते वहां तुम्ही विचार करता कि आज हे हे घडला मत या गोश्टी बदल तुम्ही विचार करता कि ये बरोबर घडला की चुकी चा घडला याच्छा मदे मला काई चेंजस करता आले असते या सग्या गोश्टींचा तुम्ही विचार करता तुम्ही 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 भावनाँचा विचार करता इन फैक्ट डायरी लीण मंजे तुम्ही स्वताहचा विचार करता थामबून करण या जगात अपने उडे बिजी असतो कि अपन सगया गुष्टिंचा विचार करता अणि स्वताहचा अपलाला काय पाये जे अपन कुठे सुपत ये विचार करना अणि ती गोष्ट अपन डायरी लेताना अपलाला ती जाना उथे आपले कुडुन होना रहे चुका या डायरेट लीता ना आपले ला त्या करता ओके बगा जेवा एकादी गोश्ट तुम्हाला पटकन बोले तुम्ही विश्रोन जाता पंड़ ती तुम्ही लीता चाहाता ने तुम्हा माइंड मदे रहता मड़ुनाज खुप वीडियोज मदे मोटिवेशनल वीडियोज की वा प्रड़क्टिवीटी वाले जा वीडियोज असा तच्छा मदे सांगीतला जाता सकाली उठला उठला तुम्ही लिहून ठेवज्जा कि तुम्हाला पुरुना दिवसात काय कराईचा है करण राइटिं ज्योड़ा तुम्ही राइट कराल त्योड़ा तुम्ही ललक्षा है जास रात त्या मोट जैवा तुम्ही चुकह सुधा तुमचा डायरी ता विशाया लिवत हैं तो आमको वो ज्यादा महसूस होती है डायरी लिहला मुझे घड़ून के लेला गोश्टिन से आपन शांत पड़े विज़ार करते हैं मतलब जब हम लोग डायरी लिखते हैं तो जो चीजें हो चुकी है जो गटनाएं बीच चुकी है उनके बारे में हम लोग शांती से ज हम जब लिखना चालू करते हैं तो हमारा मन थोड़ा हलका होता है जैसे कि हम किसे से वह बात कर रहे हैं किसी को बोल रहे हैं और हमारा माइंड डोक शांत रहता है आपका दिमाग भी धीरे धीरे शांत रहता है क्योंकि आपके मन में ही वह आपको महसूस होता है कि मैंने इ झानती सबस्केंद सब्सक्राइब और मीफें मिलता है हम ज्यांदा से जाइब चाहिए प्रैत्न सब्सक्राइब करतो आणि सेम रोज रोज स्थेच स्थेच लीतों तरह अपलेला पॉन एक टाइम दंतर वट्ट की का है ही एक चुक में किते वाली लेले आए माज डायरी मादे आणि तया मुझे अपलेला स्वताहला स्थे जानोंत की नहीं है चुधरल पाई जे मनुनस डायरी लेने हाँ चंद प्रत्ते काने जो पासला पाई जे मनुनस जो डायरी लिखने का जो होबी है वो सबको क्या करना चाहिए करना चाहिए अपलाई करना चाहिए जर तुम्हाला पड़ हाँ प्रश्ण आणि याचस उत्तर एकुंत रखरत मना पास उन वाटला सिलकी नहीं हाँ माला पड़ से केला पाई जे तो सुर्वात करा सो ढेक्स्ट क्वेशन आणि विशेशन याँचा जोड्य लावई चाहिए वीशेशन याचा अर्थ होतो अगजेक्टिव वीशेश मायदी जांग्णारा शबद पहिला है वालक्या काट्क्या वालक्या मंझे ड्राई आनि काट्क्या मंझे काठ्या जाड़ाय चाजा काठ्या अस्तात वाइले लिया त्या वालक्या का मतलब क्या मैंने बताया ड्राई और काट्क्या का मतलब होता है जो पेड के सुखे branches होते हैं, टहनिया होती है वो दाट, जंगल, दाट मतलब घना, जंगल खेलकर, पिल्ल, खेलकर मतलब playful, खेलने वाले, बहुत मस्तिक हो पिल्ल मतलब बच्चे, तिखट, कान, तिखट, तिखट मतलब क्या होता है तिखट एक टेस्ट भी होता है, जिसको हम लोग तिखा बोलते हैं, पर यहां पे वो नहीं लेना है हमें, तिखट कान मंझेज, जाचे कान खुप शार्प है, जो जाचे आइकड़ा कुप चांगला है तिखट काना चा, आपन मंटो ना, कि तो तर एकदम तिखट काना चा है, ती तिखट काना ची आ है मंझेज का है, कि खुप बारिक कीने आइकट असे, लक्ष असता आइकड़ा मदे तिखट मतलब जो शार्प ली सुनता है, मतलब कहां पे भी कुछ भी हो जाइए, इसके कान हमेशा तयार है वो सुनने के लिए आगे हैं अनामिक दड़पन, अनामिक मंझेज अन्नोन, जिसके बारे में आपको कुछ पता नहीं होता है और दड़पन का मतलब होता है डिप्रेशन, हाँ, तो कभी-कभी हमें ऐसा महसूस होता है, हमें डिप्रेशन महसूस होता है, हमें बहुत बुरा लगता है बिना वज़र से, पता नहीं होता है, कुछ हुआ नहीं रहता है, फिर भी हमें थोड़ा सा डिप्रेश महसूस होत तो उसको बोलते हैं अनामिक दड़पण मराठी में ओके अनामिक मंझ जिसका माइट नहीं अपलेला काहिस आणि दड़पण मंझे तुम्हाला माइटी ये सके विशेषण आएं त्वाल किया दाठ खेलकर दिख़ट अनामिक आणि है त्याणिच सोबद ये विशेषण माइटी सांगित लेय त्यान विशेष्य अस मंटाथ आता ही ते जंगला बदल विशेश मायती कुटले शब्दाने सांगीत लेली है दाट या शब्दाने ता मोई जंगल हे विशेशन होता आणि दाट हे काय होता विशेशन होता आता ही ते पिल्लान बदल जासत मायती सांगीत लेली आहे माँ पिल्ला हे विशेश्य जाला आण खेऴकर हा थांस विशेशन जाला गुण सांगित लेला है थानी तीकत नाम येणार सरवन येणार काही येणार जचा बदल अपलेला माहीती सांगित ले तेला आपन विशेश्यमट ओके सो जर तुम्हाला वीडियो आवड लिया सेल तो प्लीज वीडियो ला लाइक करा चानल ला सब्सक्राइब करा आणि वीडियो जासे जासा मुलान परेंत तुम्छा मित्रम अईतने परबर शेयर करा चड़े करूं त्याना सुधा यागोश्टी चा खुब खुब फाइदा ह होई और याद से आपको बेल आइकॉन को क्लिक करना है ताकि नए वीडियो का आपको नोटिफिकेशन आ जाए क्योंकि वह बहुत इंपॉर्टन चीज है मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद